Hello everyone, welcome to study time with new informative video अलहाबाद हाई कोट से जो आरो यारो 2021 की वैकेंसी आई हुई थी तो इसमें जो कोट केस चल रहा है इसके जो रिजल्ट आया था इसकी अनिमित्ताओं को लेकर तो आज जो इसकी हीरिंग होई है इसमें काफी हद तक कह सकते हैं कि जो हमारे पक्च में था वो फैसला आने के उमीद है अब अगली जो हेरिंग है वो 25 तारीक की दे दी गई है और 25 तारीक को क्या फैसला आता है वो देखने वाली बात होगी लेकिन कई सारे विद्यारती हैं उनके कमेंट आ रहे थे पिछली वीडियो में कि क्या सिर्फ रिवाइज रिजल्ट जो है जारी होगा या दुबारा से टाइपिंग करवाई जाएगी तो देखिए अभी कुछ भी कहना मुस्किल है कोई भी ये बता दे कि रिवाइज रिजल्ट जारी हो जाएगा क्योंकि कई सारे लोग बोल रहे है कि रिवाइज रिजल्ट जारी होगा तो फिर बताईए जो सिलेक्ट हो गएते तो किसको बाहर करेंगे तो आज जो कोट में जो सुनवाई हुई है उसमें काफी अच्छी बहास हुई है मतलब काफी अच्छे से चीजों को देखा गया है सुना गया है और उसमें NTA से जवाब भी मांगा गया है कि आपने जो टाइपिंग करवाई है तो टाइपिंग में कैलकुलेशन किस आधार पर की है आपने और स्पीड जो आपने अपना जो नोटिफिकेशन जारी किया था तो उसमें नहीं बताया है कि नेट स्पीड लेंगे, ग्रॉस स्पीड लेंगे तो उसमें क्या आपने प्रोसेस किया है तो सारी चीज़े NTA से जवाब मांगा है अब NTA अपना जो जवाब है 25 तारीफ को देगा और उसमें क्या सारी चीज़े रहती है वो देखने वाली बात होगी और तब तक के लिए जो जो जॉइनिंग है वो सब प्रोसेस भी अभी हाल के लिए रोक दी गई यानि कि वो सब प्रोसेस नहीं होगी अगर जॉइनिंग हो गई तो फिर केस का मतलब क्या क्योंकि केस काफी अच्छा चल रहा है अगर केस में दम नहीं होता तो ये पहली या दूसरी हेरिंग में ही इसको निप्टा दिया जाता लेकिन आपने देखा कि लगातार इसकी जो हेरिंग है वो हो रही है कल भी हुई आज भी हुई अब नेक्स्ट डेट जो है वो 25 की दे दी गई है तो देखते हैं क्या होता है और जो भी अपडेट आएगी वो आपको इसी चैनल के माध्यम से लगातार प्रदान की जाएगी और आज काफी जो सवाल जवाब थे वो किये गए NTA से कि आप अपना जो नोटिफिकेशन है उसके हिसाब से आपने जो टाइपिंग में चीज़ें है वो नहीं की NTA स्कोर के से साब से ये जारी किया गया और ये बहुत सी चीज़े जो है और देखते हैं आगे क्या होता है क्योंकि ऐसे हम तो निर्लने देने वाले हैं नहीं कि हम पता दे कि ये हो जाएगा लेकिन जो मोटा मोटी लोगों से पता चला है जो बाचीत हुई है कि जो री एक्जाम है तो उसकी कम संभावना अभी लग रही है क्योंकि जाधा तर जो बाते हो रही है जो बहस हो रहे हैं जो प्रस्न हो रहे हैं वो सिर्फ टाइपिंग को लेकर चल रहे है देखते हैं कि क्या होता है कि पूरा प्रॉसेस उसमें लिया जाता है कि जो stage 1 था उसमें भी ये सारी चीज़े होई है गड़बड़ी बहुत सारी हुई है तो सारी चीजों को सबूत जो जितने भी है पेस किये गए है तो सब को देखा जाता है या फिर सिर्फ typing का matter ही क्योंकि अभी जादा तर जो मुद्धा बना हुआ है गरम वो सिर्फ typing का matter ही बना हुआ है तो देखते हैं आगे की hearing में क्या होता है और जो भी update आएगी 25 तारीक को तो वो आपको इसी channel के माध्यम से दे दी जाएगी तो तब तक आप लोग पढ़ते रही हैं अगले जो exam है उनकी तैयारी के लिए और thank you